दो साल पहले राष्ट्रपति पुतिन के ने मुझे सेंट पीटर्सबर्ग इकोनॉमिक फोरम में आमंत्रित किया था। यूरोप के फ्रंटियर से पैसिफिक के गेटवे तक मेरी भी एक प्रकार से ट्रांस साइबेरियन यात्रा हो गई है। व्लादिवस्तोक यूरेशिया और पैसिफिक का संगम है। यह आर्कटिक और नॉर्दर्न सी रूट के लिए अवसर खोलता है। रूस का करीबन तीन चौथाई भूभाग एशिया है। फोर फार ईस्ट इस महान देश की एशियन आइडेंटिटी को सुदृढ़ करता है। इस क्षेत्र का आकार भारत से करीब दो गुना है। इसकी आबादी सिर्फ छह मिलियन है, लेकिन यह रीजन खनिज, ऑयल और गैस जैसे प्राकृतिक संसाधनों का धनी है। यहाँ के लोगों ने अपने अथक परिश्रम, साहस और इनोवेशन से नेचर की चुनौतियों पर विजय पाई है। यही नहीं, कला, विज्ञान, साहित्य, स्पोर्ट्स, इंडस्ट्री और एडवेंचर, मानव गतिविधि का ऐसा कोई एरिया नहीं है जिसमें फार ईस्ट के लोगों ने, व्लादिवोस्तोक के बाशिंदों ने सफलता हासिल ना की हो। साथ ही उन्होंने रूस और उसके मित्रों के लिए भी अनेक अवसर बनाए हैं। फ्रोजन लैंड को फ्लावर बेड में बदलकर एक सुनहरे फ्यूचर का आधार तैयार किया है। कल राष्ट्रपति पुतिन के साथ मैंने street of the Far East exhibition देखा। यहाँ की विविधता, लोगों की प्रतिभा और टेक्नोलॉजी के विकास ने मुझे बहुत ही प्रभावित किया है। इनमें प्रगति और सहयोग की अपार संभावनाएँ मैंने महसूस की हैं।